हलो नमस्ते मेरे प्यारे दोस्तों आपका आज हमारी यूट्यूब चैनल पर स्वागत है आज हम आपके लिए क्ले क्राफ्ट की एक ऐसी वीडियो लाए है जो आज से पहले कभी आपने नहीं देखी होगी तो आए दोस्तों शुरू करते हैं तो इस वीडियो को बनाने के ल है देखिए इसमें से शेप दे रही हूँ यह देखिए आप इसे नेक का शेप दिया है और यह देखिए से मैं इसके पेस का शेप दिया है यह जिया वायर मैंने इसके अंदर डाल दी यह देखिए यह वायर में इसके अंदर डाल रहे हैं ताकि एक दम पक्का हो जाए पूरा नहीं सुखाना है सिफ इससे थोड़ एर के लिए बहार की सतर से इलका से सूखने के लिए छोड़ना है लाकि जब हम इसे पॉट पे मिक्स करेंगे इसकी शेप ना भिगड़े है चुस्तु मैंने इसकी टेल बनाई है देखिए पूरे पैकम इससे मैंने इतना सा पॉर्शन लिया है उसकास से कर्वी शेप और इस तरह से टेल पे मैंने टूल से ऐसे लाइने कर दिया है थोड़े से क्लेस मैंने येर्स बनाया है येर्स दो पार्ट्स में बनेंगे देखिए पहले वाला बड़ा अंदर वाला छोटा इस तरह से येर्स बन गए है अब में पॉड़े सबसे पहले इस गर्दन वाले इससे को सेट करूगी जो क्ले बचा है वो साथ साथ में इसमें मर्च करते जाएंगे दोस्तों मिक्स करने के लिए मैंने फैविकॉल का यूज किया है आप चाहें तो फैविकॉल के साथ में एक फिंगर मनसिव अंगली गील अब जादा इसमें आपको फैविकॉल का यूज करना है इस तरह से आपको भी बनाना है जादा अंदर गहरा नहीं करना है इसे बहुत ही लाइट सा लेना है और यह देखिए नेकवाला पोशन भी लग गया इस तरह से मैंने विछ लिए टेटल बनाई है टेल को भी मैंने इसे पेस्ट कर दिया है देखिए मैंने इस पोशन को हाथ से दबा की घोल कर लिया है आम बाशन मेले के तो रोटी का आपकार दी दिया है इसे मैंने बीच में से दो भाग में कट कर लिया है जो पॉड का करवी शेप है उस तरह से मैं सक्योपर शेप दे रही हूं दिखीए आप हमें जादा कुछ इसमें महनत नहीं करनी बिल्कुल राउंड टू राउंड मैंने से शेप दिया है देखिए इस तरह से देखिए दोनों साइट पे मैंने यह सेम चीज़ कर दिया है और इसे पूरी रात हम सुखने के लिए छोड़ देंगे तुमारो देखिए दोस्तों यह पूरी तरह से सुख चुका है अब मैं इस पर सेंट पेपर का यूस कर रहे हूं सेंड पेपर का यूजर में इसलिए करते हैं कि जो भी कुछ उबढ़ खाबड हो गया है या कुछ गंदगी लग दी है या फिर उशेप प्रॉपर नहीं हुआ है तो इसे हम गिस के प्रॉपर शेप दे सकते हैं देखिए इस तरसे दोस्तों मैंने सेंड पर से गिसलिया है बिल्कुल ये सही शेप में आ चुका है अब इसके और मैं वाइट पेंट अपलाए कर रही हूँ पूरी तरह से अच्छी तरह से अंदर बाहर हर तरह सा इसके और वाइट पेंट अपलाए कर दीजिए वाइट पेंट लगाने के लिए मैं में यही बोलती हूँ कि वाइट कलर लगाने से है जो आप सेकंड लेयर कलर लगाते है वो कलर उभर के घर के बाहर आता है इसलिए हम वाइट पेंट लगाते हैं पेंट लगा दिया है दोस्तों यह पुरी तरह सोक चुका है अब bad white कलर में बिल्खे बिल्कुल टोन बन चुकी है इसमें में इसकी में आपलाय कर दिये को जो की इस तरह से विल्कुल आपपा लगाई कर दिये जिस जिए पे तॉप लेयर को चेंज कर सकते हैं दोसे पेरे दोस्तों मैंने स्काय ब्लू कलर लिया है देखिए इस तरह से मैंने दोरों साइड इसे स्काय ब्लू कलर अपलाई कर दिया है तैमी सर्कल डी की शेप में इसे अपलाई कर रहे हैं देखिए इस तरह से sky blue के पास मैंने turquoise green color लिया है देखिए turquoise green color मैंने लगा दिया है कोई order नहीं है या कोई size नहीं है कि इतना चौड़ा पतला लेना है मैं अपने according design मना रही हूँ आप चाहे तो design में variations कर सकते हैं turquoise green color लगा दिया है तर्ड लेयर देखिए दोस्तों मैंने औरेंज कलर की लगाई है जब दो कलर अप्लाए हो जा रहे हैं तो आप second color लगाते वक्त दो मिनिट रुकिएगा ताकि दोनों colors mix नहों औरेंज कलर देखिए दोस्तों लगके complete हो चुका है तो आप चाहे हैं तो अपने अकोडिन टोन को चेंज कर सकते हैं कोई design fix नहीं है देखिए मैंने random designs बनाई है त्रेंगल्स बना दिया है इसे क्रॉस बना दिया है पर नेक वाले पोशन पे भी मैं डॉट्स लगा रही हूं दोस्तों कुछ टेक्निकल इशू की वज़े से मेरा हाथ इस तरफ केमरे से बाहर होया तो आपको देखने सब कुछ समझ में आ रहा है देखिए देखिए डिजाइनिंग निसारी कर लिए दोनों से डिजाइन कर लिए पिंक कलर से मैंने इसकी आइज बनाई है अब येर्स में मैंने अलका सा ब्लैक लाइन दिया है दोस्तों मैंने इसकी आइब्रोस बना ली फेस के भी मैंने अलका सा लाइन दिया है और नेक वाले पोशन में जोपने डॉड्स बना थे इनको मैंने पत्ली सी ब्लैक लाइन से जोड लिया है ताकि लगी कि इसमें गले में कुछ पहन रखा है देखिए इस तरह से दोस्तों इसे कलर्स कम्प्लीट हो चुगे है दोस्तों मैंने इसके अंदर मिट्टी डाली है ओदोय वाली मिट्टी और मनी ब्लांट की बेल अमने इसमें डाल दिये देखिए दोस्तों मैं इसमें पानी डल के इसे छोड़ दूगी ताकि मिट्टी इसमें सैट हो जाए अभी बिल्कुल बनके आपके सामने तयार हो चुका है दोस्तों देखिए कितना खुबसूरत है मैंने आपसे स्टार्टिंग में यह चीज़ कही थी कि हमने ऐसा आर्टिकल पहले नहीं बनाया है और आपको यह देखकर बहुत ही अच्छा लगेगा आप यह जरूर बनाईए धोस्तों यह आर्टिकल बहुत ही खुबसूरत है धन्यवाद दोस्तों आप हमेशे हमारी वीडियो को देखते हैं हमारी वीडियो को लाइक करते हैं हम आपसे चाहते हैं कि आप हमारी वीडियो को ज़्यादा शेयर करें ताकि जो लोग क्रियेटिव हैं और वो अपनी क्रियेटिविटी को शो करना चाहते हैं हमारी वीडियो से वो मदद ले सकते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों ताकि हमारे वीडियो को सबसे पहले अपडेट आप तक पहुचें धन्यवाद